जय माता दी दोस्तों, मैं Roshni Shukla, astrology and vastu expert, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब channel पर। दोस्तों, रविवार का दिन भगवान सूर्यदेव की कृपा प्राप्त करने का सबसे शुभ दिन होता है। इस दिन आपकी मुंह मांगी इच्छा पूरी हो सकती है, आपके हर सपने पूरे हो सकते हैं। आप जो भी चीज़ सूर्यदेव से मांगेंगे वो हर चीज़ सूर्यदेव आपको अवश्य ही प्रदान करेंगे। भगवान सूर्यदेव का हृदय अति कोमल होता है, वो थोड़ी सी पूजा से ही प्रसन्न हो जाते हैं। तो आज मैं आपको रविवार के दिन किए जाने वाले बेहद ही सरल उपाय बताने जा रही हूँ, जो कभी भी विफल नहीं होते हैं और आपकी हर समस्या, दुख, तकलीफ और गरीबी को सदा के लिए ख़त्म कर देंगे। तो अपने फ़ायदे के लिए बस आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए और अगर आपने अभी तक इस channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। पहला उपाय दोस्तों, प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए और रविवार के दिन अर्घ देते समय लोटे के जल में एक पीला पुष्प और थोड़ी सी पीली सरसों के दाने डाल लें। इससे निर्धनता मिटती है, आमदनी के नए स्रोत बनने लगते हैं, व्यापार में उन्नति होती है और कर्जे का भार उतर जाता है। दूसरा उपाय दोस्तों, यदि रविवार के दिन सौभाग्य से पीली रंग की गाय मिल जाए तो उसे गुड़ और चने अवश्य खिलाना चाहिए। इससे अचानक धन की प्राप्ति होती है। धीरे धीरे घर में धन का आगमन बढ़ने लगता है और तिजोरी कभी भी खाली नहीं होती है। यदि पीली गाय ना मिले तो भूरी गाय को गुड़ और चना खिला दें, इससे भी धन की प्राप्ति होती है। तीसरा उपाय दोस्तों, रविवार के दिन चिड़ियों को दाना जरूर डालना चाहिए, इससे भाग्य का उदय होता है। अगर आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, रोजगार नहीं मिल रहा है, घर में पैसा नहीं रुकता है, तो ये सभी समस्याएं चिड़ियों को दाना खिलाने से दूर हो जाती हैं। चौथा उपाय दोस्तों, रविवार के दिन नौ पान के पत्तों की माला बनाकर माता दुर्गा को भेंट करने से धन की प्राप्ति होती है। पान के पत्तों की माला भेंट करते समय ओम दुन दुर्गाय नमः धनम देहि कुरु कुरु स्वाहा बोलते जाएं। हो सके तो इस मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें। इस उपाय से भाग्य में धन ना लिखा होने के बावजूद अपार धन की प्राप्ति होती है और ऐसा धन प्राप्त होता है जो कभी भी समाप्त नहीं होता है।
पांचवा उपाय दोस्तों, जो कि आखिरी उपाय है, रविवार के दिन गेहूं और गुड़ को लाल कपड़े में बांधकर किसी गरीब व्यक्ति को दान करना चाहिए। इससे गरीबी मिटती है और गुप्त धन की प्राप्ति होती है और कोर्ट कचहरी के मामलों में जीत मिलती है। दोस्तों, ये थे रविवार के दिन किए जाने वाले कुछ उपाय। ये उपाय करके आप अपने जन्मों जन्मों की गरीबी और दरिद्रता को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। इन उपायों में जो उपाय आपको सरल और आसान लगा हो वो अवश्य करें। आपकी किस्मत भगवान सूर्यदेव की कृपा से बिल्कुल ही बदल जाएगी। उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। ईश्वर करे आपका दिन शुभ हो।